सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ऑल गुड? आई होप सब कुछ बहुत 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 अच्छा चल रहा होगा। तो गाइस, हमने बहुत प्यारे तरीके से अपने सारे पोर्शंस कवर कर लिए हैं। अब हम आ गए हैं अपने आखिरी लेक्चर्स के ऊपर, जिन लेक्चर्स का नाम है अमित भाई कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम। ठीक है, डन। हमने बहुत प्यारे तरीके से कॉस्टिंग की पूरी बैच कवर करी, सारी चीजें, उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, होमवर्क वाले क्वेश्चन, सब कुछ देखा। जी सर देखा। अब हम क्या करने वाले हैं, लास्ट चैप्टर के ऊपर है cost accounting system. Okay okay, तो चलिए सर मिलके हम और आप स्टार्ट करते हैं कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड। जी सर, चलो सर, कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम की अगर मैं आपसे बात कर लूं, कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम, सर आप मुझे बता पाओगे हम इसमें करने क्या वाले हैं? एकदम बताएंगे ना सर, एकदम बताएंगे हम क्या करने वाले हैं। आ जाओ, देखो बेसिकली यहां पे होगा क्या सर, कुछ नहीं, हमें ना आपको इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग और नॉन इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग के बारे में बताना है। अब बोलोगे सर ये दोनों कौन सी बलाएं हैं, ये क्या पढ़ने वाले हैं अपन? कुछ नहीं, एक बात बताओ, क्या कभी कॉस्टिंग में अकाउंटिंग को ऐड होते हुए देखा है? बोलते हैं, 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 सर क्या बात कर रहे हो, क्या मजाक कर रहे हो, क्या मजाक कर रहे हो। हम इस चैप्टर में वही करने वाले हैं। कॉस्टिंग में आ, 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 आपको दिख नहीं रहा क्या? चलो, हम इस चैप्टर में कॉस्टिंग में अकाउंटिंग को ऐड करने वाले हैं। सही में अमित भाई? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। कॉस्टिंग और अकाउंटिंग जब मिल जाती है, मतलब सर कॉस्ट का जितना भी डेटा है आप उसका जब अकाउंट्स बनाना स्टार्ट करते हो ना, उसको बोला जाता है कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम। ठीक है सर, ठीक है सर। सर वैसे भी ये चैप्टर जो हमारा लास्ट है ना, उतना इंपॉर्टेंट होता नहीं, क्योंकि इससे एक ही क्वेश्चन आता है और एक टाइप का क्वेश्चन रहता है अपने पास, वो हम सब धीरे धीरे सीखेंगे और कवर कर लेंगे। जी सर, ज्यादा लोड नहीं है। तो सर अगर मैं बताऊं इस चैप्टर में तो अपन दो चीजें पढ़ने वाले हैं। कौन कौन सा? सबसे पहला मैं आपको पढ़ाने वाला हूं इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग, इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग, और एक हम आपको पढ़ाने वाले हैं नॉन इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग। सर दोनों में क्या फर्क है, आप एक बार मुझे ये समझाएंगे? जी सर, हम एक बार आपको समझाने वाले हैं। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, आप लोग मेरे को बताओ सर। हाँ बोलो ना, मैं क्या पढ़ाता हूँ? मतलब अमित भाई ये क्या सवाल हो गया? अरे बताओ तो सही मैं क्या पढ़ाता हूँ। अमित भाई आप पढ़ाते हो कॉस्ट और फाइनेंशियल मैनेजमेंट, डन। ये दोनों चैप्टर्स पढ़ाते हो? जी सर, हम ये दोनों चैप्टर्स पढ़ाते हो। और हमारी कुर्सी नीचे हो गई बैठी बैठी, इसको जरा ऊपर करने दो मेरे को। जी सर, हम आपको क्या पढ़ाते हैं? आप पढ़ाते हैं कॉस्ट और financial management. Okay guys, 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 जब हम कॉस्टिंग का data, whenever All the cost related and finance related transactions, जितना भी कॉस्ट रिलेटेड और फाइनेंस रिलेटेड ट्रांजैक्शंस आर क्या किया जाता है, रिकॉर्डेड टुगेदर। जब सर कॉस्ट और फाइनेंस दोनों से रिलेटेड डेटा, देखो यहाँ पे हमारे पास इंस्टीट्यूट का नोट्स भी ओपन है, जहाँ पे इन्होंने बोला है सर जब फाइनेंशियल अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स और cost accounting records, cost related and financial related transactions are recorded together, that is, that is बोलता है sir cost and financial records, accounting records are prepared together combinedly. जब उन दोनों को कंबाइंड तरीके से बनाया जाए तो वो बनता है हमारा इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग सिस्टम। सर यहां पे क्या होगा, when cost related and finance, finance को उठा के मेरे को साइड करना पड़ेगा, and finance related transactions, और we can say when cost accounting records and finance, financial accounting records are prepared, उनको प्रिपेयर किया जाता है सेपरेटली, अलग अलग, तब उनको बोलते हैं नॉन इंटीग्रेटेड, मतलब नहीं इंटीग्रेट किया गया अकाउंटिंग सिस्टम। बताओ किसी को कोई दिक्कत है? नहीं सर, अपने को कोई दिक्कत नहीं आई है। अच्छा हेडिंग नहीं दिख रही क्या? लो बाबा लो, अब दिख रही है? हाँ sir, accounting, integrated accounting and non integrated accounting दोनों अपने को दिखाई दे रही है। नोट्स हम क्लास के साथ साथ बनाने वाले हैं। Clear? Clear sir, okay sir. Sir अब मेरी बात सुनो, एक बात सुनना, अपने को ना बहुत सारे इसमें ना अकाउंट्स खोलने पड़ेंगे, जर्नल एंट्री डालनी पड़ेगी, इसीलिए बच्चों को तामझाम लगता है, पर मैं इसको बहुत प्यारे तरीके से सिखाने वाला हूँ, ठीक है सर। मेरी बात सुनना, क्या मैंने कभी आपको कॉस्ट शीट पढ़ाई है क्या?
सर आपने कॉस्ट शीट तो पढ़ाई है हमें, कॉस्ट शीट में मैंने आपको क्या कैसे पढ़ा रखा है। सर आपने सबसे पहले बताया है, ध्यान से देखते चलना और मेरे को बताते हुए चलना। जी सर, आपने बताया सबसे पहले आता है हमारे पास डायरेक्ट मटेरियल। मैंने बोला वेरी गुड। डायरेक्ट मटेरियल के बाद आपने बोला सर हमारे पास आता है डायरेक्ट लेबर। मैंने बोला वेरी गुड। उसके बाद डायरेक्ट हमारे पास एक्सपेंसेस। चलो गुड, बहुत अच्छे, बहुत सही जा रहे हो। उसके बाद मैंने क्या बोला, उसके बाद सर आपने बोला कि ये तीनों जैसे जुड़ जाएंगे ना, मैंने बोला हाँ, ये मिलके हमारी बन जाती है प्राइम कॉस्ट। कोई दिक्कत नहीं सर, ये तीनों मिलके हमारी प्राइम कॉस्ट बनती है। अब मेरे को एक बात बताना, क्या बताना सर? सर इसके बाद अपन क्या करते हैं, इसके बाद इसमें अपन ऐड करते हैं फैक्ट्री ओवरहेड्स। सर वो opening W I P, closing W I P, इन सबको भी एक बार छोड़ो, नेट नेट बात करते हैं, बड़ी बड़ी बात करते हैं। फैक्ट्री ओवरहेड्स अपन ऐड कर लेते हैं, ठीक है। फैक्ट्री ओवरहेड्स अपन ने ऐड किया। अब लाला ये बताओ उसके बाद क्या होता है? सर अपनी तो पेंसिल की बैटरी खत्म होने वाली, कोई दिक्कत नहीं, अभी उसको चार्ज कर लेंगे। सर इसके बाद क्या होता है, जैसे ही आपने ये बना तो हमारे पास आ जाता है सर फैक्ट्री कॉस्ट। सर फिर क्या होता है, इसमें वो पांच याद है, क्वालिटी, आर एन डी, ये और वो और दिस और दैट, ये सारे खर्चे जोड़ते हैं। जी सर अपन जोड़ा करते हैं, जिसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अपने को यहाँ पे एक बार देखना है ना, वो है अपना एडमिन ओवरहेड। एडमिन ओवरहेड अपन ने यहाँ पे जोड़ा। जी सर आपने अपन ने एडमिन ओवरहेड यहाँ पे जोड़ा। जैसे ही एडमिन ओवरहेड अपना जुड़ के यहाँ पे खत्म हुआ, जी सर जैसे ही एडमिन ओवरहेड अपना जुड़ के यहाँ पे खत्म हुआ, इसके बाद मेरे पास क्या आता है सर, एडमिन ओवरहेड खत्म करने के बाद आपके पास आ गया था आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। जी सर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में फिनिश्ड गुड्स की ट्रीटमेंट कर रहे थे, एक बार उसको छोड़ो और बताओ सर इसके बाद क्या आता है। इसमें फिनिश्ड गुड्स की ट्रीटमेंट करने के बाद यही बन जाता है हमारा cost of goods sold. Done done. और सर इसमें बस अपन एक ट्रीटमेंट और करते हैं, कौन सी? सेलिंग ओवरहेड्स या जनरल एडमिन ओवरहेड्स की, जो मिलके हमारे पास हमें लास्ट में फाइनली एंड में क्या देता है सर, मिलके हमारे पास एंड में हमें देता है nothing but cost of sales, जिसमें अपन प्रॉफिट जोड़ते हैं और अपना सेल निकल के आता है। बताओ क्या इतनी कॉस्ट शीट मैंने आपको कभी ना कभी जिंदगी के अंदर पढ़ाई है? जी सर पढ़ाई है, पढ़ाई है तो एक बार इसको इतने पार्ट को नोट डाउन कर लो। पेंसिल भी चार्ज चार्ज करते रहते हैं साथ साथ।
पेंसिल भी चार्ज होता रहे, आप भी लिखते रहो यहाँ पर। जी सर, अपना काम बन रहा है। अब अमित भाई आपने इतना लंबा चौड़ा लिखवा तो दिया, पर ये क्यों लिखवाया, क्यों लिखवाया वो भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। चलो जी सर, जी सर, जी सर, आपको हम पूरा टाइम देंगे ये वाला चैप्टर समझने का। ये बकवास चैप्टर इसलिए इसके नोट्स मैं खुद लिखवाने लगा। अब नोट डाउन हो गया जी सर, अपना नोट डाउन हो गया यहां तक। सुनो मेरी बात, जब इतना आपने कर लिया यहां तक, अब क्या बनेगा अपने पास, अब मेरी बात सुनना अमित भाई। अब ना पूरा प्रोसेस होता है, आपको इसमें जो कुछ अकाउंट्स बनाने पड़ते हैं, ऑब्वियस है अकाउंटिंग खोल रहे हैं तो अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे। कौन कौन से अकाउंट्स बनाते हैं मैं एक एक करके समझाता हूं सर। सबसे पहले अपन रॉ मटेरियल का पार्ट है ना, तो एक रॉ मटेरियल के लिए भी अकाउंट खुल जाएगा। यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस छोड़ना, ठीक है, ओके सर। वेजेस के लिए भी अकाउंट खुल जाएगा, थोड़ी सी जगह छोड़ के रखना, ठीक है। उसके बाद और क्या आया था सर, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस का खोलना चाहो तो खोल सकते हो, चलो वैसे नहीं खुलता, उसका मेजरली नहीं खुलता। फिर उसके बाद अपने पास एक अकाउंट खुलता है, फैक्ट्री ओवरहेड आया था, थोड़ी सी जगह छोड़ देना, ठीक है। उसके बाद आपके पास क्या आया था सर, फैक्ट्री ओवरहेड्स हो गया, ये सब हो गया। डब्ल्यू I P भी अपन पढ़ते थे, डब्ल्यू I P account यहां पे ओपन कर देना, ठीक है सर, अपन ने ये भी पढ़ लिया। और क्या सर, डब्ल्यू I P के बाद, डब्ल्यू I P के बाद अपन ने एडमिन ओवरहेड भी पढ़ा था। चलो थोड़ी सी जगह छोड़ना, यहां पे आ जाएगा, डन डन। और बताओ यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं सर, अपना यहां तक हो गया। उसके बाद क्या मैंने आपको फिनिश्ड गुड्स नाम की चीज बताई थी? फिनिश्ड गुड्स भी होता है अपने पास, थोड़ी सी जगह छोड़ के, जी सर फिनिश्ड गुड्स भी बताया था। फिनिश्ड गुड्स को बेचने के लिए क्या सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड लगता है? जी सर लगता है। और सब कुछ बन जाने के बाद क्या सारी चीजें कॉस्ट ऑफ सेल्स में चली गई थी? बोलो, कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट के अंदर। जी सर ये भी हो गया था। और उसके बाद, उसके बाद क्या हुआ था सर? उसके बाद अपने पास, अपने पास, अपने पास सेल हो गई, सेल हो गई तो सेल का अकाउंट ओपन कर दो। सेल के बाद सर याद करो ना, एक कॉस्टिंग पीएनएल अकाउंट अपना बनाया जाता है। प्रॉफिट भी आया था तो कॉस्टिंग पीएनएल भी बना दिया।
यहां तक इस नौ अकाउंट्स के अंदर, नौ नहीं, एक तीन तीन छह दो आठ दस, दस अकाउंट्स के अंदर किसी को कोई दिक्कत है क्या? सबसे पहले मैंने क्या किया, आपने अमित भाई ध्यान से देखते चलना, हमने कुछ नहीं किया। सबसे पहले मैं रॉ मटेरियल को उठा के लेके आया, उस पर वेजेस लगवाई, ठीक है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस का जनरल अकाउंट यहाँ पे नहीं बनता, कोई ऐसा कुछ खास नहीं बनता, कभी कभी होगा तो बना देंगे अपन, ठीक है, डन। सर उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद सर आपने कुछ नहीं किया, उसके बाद फैक्ट्री ओवरहेड्स का भी खर्चा लगा, डब्ल्यू आई पी भी अपनी बन गई, फिर मैंने ऑफिस के अंदर थोड़ा खर्चा किया और फिनिश गुड्स बना के तैयार कर दिया। डन डन। फिनिश्ड गुड्स पे मैंने थोड़ा सेलिंग वेलिंग का खर्चा लगाया और कॉस्ट ऑफ सेल्स अपना बना दिया। इसी प्रोसेस लाइन में चल रहे हैं। कॉस्ट ऑफ सेल्स को मैं बेचने चला गया और क्या किया सर, प्रॉफिट एंड लॉस कुछ आया तो कॉस्टिंग पीएनएल में रिकॉर्ड कर दिया। बताओ यहां तक किसी को कोई दिक्कत? ये कुछ अपन बेसिक अकाउंट्स बनाने वाले हैं। सर ये तो पढ़ लिया, लेकिन इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे? इस चैप्टर में आप पढ़ोगे सर रॉ मटेरियल्स, ध्यान से देखते चलना, control account, wages control account, factory overhead control account, WIP control account, admin overhead control account, finished goods control account, selling and distribution control account, cost of sales account, sales account और कॉस्टिंग पीएनएल। अमित भाई ये कंट्रोल, कंट्रोल, उदय भाई कंट्रोल, सर ये कंट्रोल वर्ड, कंट्रोल वर्ड क्या है अपने को समझ में नहीं आया। मेरी बात सुनो पहले, इस इतने पॉइंट्स नोट डाउन कर लो कि इतने अकाउंट्स आपको जनरली खोलने। एक और खुलता है सर, सर सर एक और खुलता है, एक और, एक और, एक और, कौन सा? मेरी बात मानो बस लिख लो यहाँ पे, जनरल लेजर एडजस्टमेंट अकाउंट, बस इतना लिख लो, फिर मैं आपको बताता हूं, फिर मैं आपको सब कुछ बता के चलने वाला हूं धीरे धीरे। सर एक और चीज, चलो जब इतना लिख ही लियो तो ये क्यों बना रहे हैं? कैश अकाउंट के बदले, कैश अकाउंट के बदले, क्योंकि सर अमित भाई क्यों कैश अकाउंट के बदले क्यों? अरे लाला मेरी बात सुनो ना, हाँ याद है मैं यहां पे नॉन इंटीग्रेटेड, अभी मैं आपको नॉन इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग सिखा रहा हूं, तो नॉन इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग में फाइनेंस तो ला ही नहीं सकता, पैसा तो लेके आ ही नहीं सकता, कैश लेके नहीं आ सकते, इसीलिए कैश के बदले हम general ledger adjustment account word का यूज करने वाले हैं। अच्छा अमित भाई ऐसा क्या? ऐसा बाबा ऐसा, लिख लो इसको जी सर, ये नौ अकाउंट्स अपने खुलने वाले हैं। कोई लोड हो, कोई दिक्कत हो तो मेरे को यहां तक बताओ। नहीं सर अपने को कोई दिक्कत नहीं है, अपन मस्त सुकून में यहां जीने लग गए। अब मेरी बात सुनो सर, अब मेरी बात सुनो, ये इतने अकाउंट्स तो ओपन कर लिए, Question, why are we using control account instead of RM या WIP या कोई भी चीज या फिनिश गुड्स वगैरह किसी भी चीज के लिए हम लोग कंट्रोल अकाउंट का यूज क्यों कर रहे हैं? चलो अब इसका सॉल्यूशन बताता हूं। Whenever we use the word RM या WIP या finished goods, we are only referring, हम रेफर करते हैं to a particular type of raw material. Sir जब भी आप रॉ मटेरियल का अकाउंट खोलते हो ना तो आप किसी एक रॉ मटेरियल की बात कर रहे होते हो, जैसे रॉ मटेरियल ए का अकाउंट, रॉ मटेरियल बी का अकाउंट, रॉ मटेरियल सी का अकाउंट, याद आया? हाँ। But whenever we use the term, कौन सा टर्म अमित भाई? Whenever we use the term control comma, we are referring, आप रेफर कर रहे हो to, we are referring to entire, एक second, we are referring to entire raw material as a whole. आप पूरे रॉ मटेरियल की कंबाइंड बात करना चाह रहे हो, ऐसा नहीं कि अलग raw material A, raw material B अलग, सी अलग, नहीं, जितने टाइप का रॉ मटेरियल यूज कर रहे हो ना उन सबका कंबाइंड नाम आप यूज करना चाह रहे हो, इसीलिए अपन कंट्रोल वर्ड का यूज करते हैं। अब फिनिश गुड्स मतलब कंपनी ने जितना फिनिश गुड्स बनाया, जूता चप्पल ये वो दिस दैट जो बनाया, सब सबका कंट्रोल अकाउंट मैंने एंट्री डाली एक साथ। डब्ल्यू आई पी मतलब जितनी डब्ल्यू आई पी पड़ी है, जूते की पड़ी है सर, चप्पल की पड़ी है सर, कपड़े की पड़ी है सर, चश्मे की पड़ी है सर, जिसकी भी पड़ी है वो हमारे पास W I P control account के अंदर आ जाएगा। बताओ किसी को कोई दिक्कत? नो सर, अपने को यहां तक दिक्कत नहीं आई है। क्लियर? तो नोट डाउन कर लो बाबा इसको। डन सर, नोट डाउन कर लो, धीरे धीरे सब लिखवा दूंगा और सब मैं आपको बता दूंगा। बताओ किसी ने भी कोई भी पंगा यहां तक?
नहीं सर, अपने को कोई भी दिक्कत नहीं आई यहाँ तक। Done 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 sir. Sir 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 अब मेरी बात सुनो ना, अब एक बार अपन फ्लो और एंट्री समझ ले क्या? सुनो मेरी बात, ओ लाला लाला ओ लाला, can we understand the entries, can you just try? आज के पहले लेक्चर में आपको सिर्फ एंट्री समझाने की बात करूंगा। Can we try to understand the entries? आपको कहां से दिख रहा है? यहां से दिख रहा है। Can we try to understand the entries? क्या आप और मैं मिलके एक नई कहानी लिख सकते हैं? जी सर लिख सकते हैं, आना आओ, आओ ना सर, एंट्री समझने की ट्राई करते हैं। चलो सर आप मेरे को बताना हम क्या-क्या करने वाले हैं। फर्स्ट मैं तो आपसे सिर्फ पूछूंगा, आप मेरे को बताते चलोगे। First, when you purchase raw material, जब आप रॉ मटेरियल खरीद के लेके आते हो, आप नॉर्मल एंट्री क्या डाल रहे थे? मैं नॉर्मल एंट्री की भी बात करूंगा और अभी नॉन इंटीग्रेटेड में क्या डालना है उसकी भी बात करूंगा। बताओ, जब आप रॉ मटेरियल खरीद के लाते थे तो आप मतलब इंटीग्रेटेड वाले में, मतलब जब फाइनेंस भी अपना साथ चल रहा है, तो आप जनरली क्या एंट्री मारते थे? Sir raw material account debit to cash या बैंक, आप ये एंट्री मारा करते थे। सर मैं गया और पैसा देके खरीद के लेके आ गया। जी सर, आओ ना एक बार बताता हूँ नॉन इंटीग्रेटेड में क्या करेंगे। क्या करेंगे सर? सर कुछ भी नहीं करने वाले, ये तो एकदम छोटू टिच्चू सी बात है। क्या टिच्चू सी बात है सर? आप पहले ही समझ गए, रॉ मटेरियल की जगह वर्ड यूज होगा रॉ मटेरियल कंट्रोल अकाउंट। तो raw material control account debit, ठीक है सर। और मैंने आपको बोला कैश और बैंक की जगह पे क्या लिखना है सर, क्या लिखना है सर, क्या लिखना है sir? General ledger adjustment account. तो बस to general ledger adjustment account. बोलो भैया किसी को कोई दिक्कत लगी हो तो? नहीं सर ये तो बहुत इजी था, बहुत इजी था, बहुत इजी था। बोलो कोई दिक्कत हुई? नहीं सर, पहला स्टेप यहां तक। नेक्स्ट सर, नेक्स्ट में अपन क्या करने वाले हैं? नेक्स्ट में when you पे वेजेस, जब आप वेजेस की पेमेंट करो आप क्या एंट्री डालते हो? Sir wages account debit, wages की पेमेंट हो गई, टू बैंक, पैसा अपने हाथ से निकल गया। नॉर्मल ये एंट्री पड़ती है। जी सर ये एंट्री पड़ती है। अब आ जाओ सर नॉन इंटीग्रेटेड में क्या पड़ेगी? Wages control account debit to general ledger adjustment account. बोलो किसी को कोई दिक्कत? अरे नहीं सर ये तो मक्खन वाला काम हो गया ना। चलो लिख लो, लिख लो, लिख लो, लिख लो, लिख लो, लिख लो।
डन? बोलो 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 बोलो। डन सर। अब आप लोग मेरी बात सुनोगे। सर क्या सुनना है? अब आप लोग मेरी बात सुनोगे। सर क्या सुनना है? Now the raw material and wages goes to production. ओ मैं निकला प्रोडक्शन करने। सर रॉ मटेरियल और प्रोडक्शन उठे, सॉरी वेजेस उठे और क्या कर, चले गए, प्रोड्यूस करने कुछ ना कुछ चले गए। ठीक है सर, आ जाओ। सर एक बात बताओ, डायरेक्ट फिनिश्ड गुड्स बन जाता है या पहले डब्ल्यूआईपी बनती है? मतलब ऐसे छुक मशीन से डाला, इधर से आलू डालूँगा उधर से सोना बाहर आएगा, इधर से आलू, ऐसा होता है क्या? नहीं सर, होता क्या है, आप कोई रॉ मटेरियल वेजेस डालते हो, पहले डब्ल्यूआईपी आधा कच्चा बनता है, फिर जाके पूरा कंप्लीट होता है। तो सर यहां पे पॉइंट लिखो, सो वी विल ट्रांसफर, कौन है भैया? वी विल ट्रांसफर, क्या transfer? We will transfer the RM and wages, raw material और वेजेस को कहां? To W I P control account. बताओ किसी को कोई दिक्कत नहीं सर, अपने को कोई दिक्कत यहां तक नहीं आई। ओके सर, अब मेरी बात सुनो, ये उठ के कहां चले जाएंगे अमित भाई? वेजेस उठ के, आरएम उठ के चला जाएगा सर डब्ल्यू आई पी पे। तो देखो फर्स्ट एंट्री क्या बनेगी, अभी मेरा रॉ मटेरियल डेबिट पे है, ठीक है, उठ के जाएगा मतलब ये कहीं ना कहीं क्रेडिट हो जाएगा। ओके, वेजेस मेरा डेबिट पे है, उठ के जाएगा मतलब कहीं ना कहीं क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है सर, इसका मतलब जब आरएम अपन ट्रांसफर करते हैं टू डब्ल्यूआईपी, एंट्री क्या पड़ती है बताओ भैया मेरे को। सर आरएम ट्रांसफर करते हैं जब आप डब्ल्यूआईपी पे, तो आप एंट्री करते हो WIP control account debit to sir raw material control account, मतलब रॉ मटेरियल से उठा के निकाला और डाल दिया डब्ल्यूआईपी में। When sir wages is transferred to WIP, तो सर तब क्या एंट्री पड़ती है? Simple, WIP control account debit to wages control account. बोलो किसी को कोई पंगा था क्या? किसी को कोई दुख था क्या? तकलीफ था क्या?
नहीं सर क्लियर था, छोटू सा पॉइंट था, क्लियर कर लिया अपन ने। मैंने क्या किया, सबसे पहले आरएम खरीदा, वेजेस खरीदा और उन दोनों को उठा के डाल दिया कहां पे, अपने पास डब्ल्यूआईपी कंट्रोल अकाउंट के अंदर। किसी को कोई लोड लगी यहां तक? नहीं सर, अपने को कोई लोड यहां तक नहीं लगी। क्लियर हो गया जी सर, अपना थोड़ा क्लियर हो गया। अब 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 यहां से नेक्स्ट पॉइंट क्या आएगा हमारे पास, सर डब्ल्यूआईपी में तो चला गया। मेरी बात सुनना, मेरी बात सुनना, देयर आर, ऐसे लिखना पड़ेगा, there are two types of wages. दो तरह का वेजेस होता है ना। अरे अमित भाई क्या बात कर रहे हो, ऐसा तो अपन ने सुना ही नहीं, क्या बात कर रहे हो भाई, मैंने पढ़ाया नहीं है क्या? सर क्या बात कर रहे हो, कौन सा कौन सा कौन सा, देखो मैं बताता हूं। एक होता है हमारा यहाँ पे सर डायरेक्ट वेजेस, ठीक है, एक होता है सर इनडायरेक्ट वेजेस। बात तो सही, बात तो सही है sir, direct wages indirect wages होता तो है अपने पास, ठीक है। मेरी बात सुनना, both are first entered in wages control account together. इन दोनों को सर वेजेस कंट्रोल अकाउंट में सबसे पहले साथ में डाला जाता है, मतलब पहले तो ये वेजेस कंट्रोल अकाउंट में जाएंगे, डायरेक्ट वेजेस, देन वहां से उठ के गोज टू डब्ल्यूआईपी अकाउंट, वो डब्ल्यूआईपी में चला जाता है। Indirect wages then goes to factory overhead control account. Sir वो वहां से उठ के फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट के अंदर जाता है। मतलब सर वो सारी वेजेस आपको नहीं डालनी है एक साथ कहां पे, डब्ल्यूआईपी में ना। सर मैंने क्या बोला, raw material, direct raw material और डायरेक्ट आपका वेजेस उठ के कहां चला जाएगा सर, ये दोनों उठ के चले जाएंगे सबसे पहले डब्ल्यूआईपी में। अब सुनना वहां पे क्या काम होने वाला है, यहां तक कि किसी को कोई दिक्कत थी तो वो बताओ।
सबसे पहले मैंने आपको अकाउंट्स बताए बताए। उसके बाद मैंने बोला सर क्यों हम लोग कंट्रोल अकाउंट का वर्ड यूज करते हैं, R M W I P F G का यूज क्यों करते हैं, वो मैंने बताया। फिर मैंने बोला सर सबसे पहले क्या होगा, रॉ मटेरियल खरीदो, ठीक है, पुट कर दो, ओके सर। उसके बाद वेजेस खरीदो, मतलब वेजेस पे करो और पुट कर दो, ठीक है सर। नेक्स्ट, उसके बाद सर रॉ मटेरियल और आपका वेजेस उठ के कहां चला जाएगा, डब्ल्यू आई पी के पास। लेकिन ध्यान रखना, क्या ध्यान रखना सर, डायरेक्ट वेजेस या डायरेक्ट मटेरियल भी उठ के कहां जाएगा, डब्ल्यू आई पी पे। Indirect wages, indirect material, there are two types of wages और मटेरियल भी लिख ही देता हूं, हटाओ। तो आपका डायरेक्ट वेजेस या आपका डायरेक्ट मटेरियल उठ के कहां जाने वाला है अमित भाई, ये उठ के जाने वाला है आपके पास सर कहां पे, W I P control account में। और इनडायरेक्ट वेजेस या आपका इनडायरेक्ट मटेरियल उठ के कहां पे जाने वाला है सर, ये उठ के जाने वाला है हमारे पास फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट के अंदर। तो सर एंट्री क्या पड़ेगी, सिंपल एंट्री थी ना बाबा, इसकी एंट्री मैंने क्या बताई थी, उठा के डाल दो सर, डाल दो तो मतलब टू आर एम और आर एम या वेजेस जिसको डालना चाहते हो, वेजेस कंट्रोल अकाउंट, और जा कहां रहा है, W I P control account के अंदर। और यहां पे ये लोग जा कहां रहे हैं, factory overhead control account debit, कौन उठ के आया है, इनडायरेक्ट आरएम या वेजेस, इनडायरेक्ट आए हैं ना, लेकिन आए कहां से सर, उठ के तो आरएम या वेजेस कंट्रोल से ही आए हैं। एंट्री डाल दो भैया, लो आपके सामने हमने डिटेल्स दे दी, लिखो इसको। ये वाला चैप्टर बहुत स्लो तरीके से और मेरे स्टाइल में पढ़ाऊंगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना पड़े। जी सर, जी सर, जी सर, बोलो। एकदम सर मजा आ रहा है, अभी तक तो मजा आ रहा है, अभी तक कॉम्प्लेक्स कुछ भी नहीं बना, मैं बनने ही नहीं दूंगा इस चैप्टर को। ये चैप्टर आपका मेरे हवाले, क्योंकि मैंने नोट्स छुड़वाए तो मतलब मैं सब कुछ अपने हिसाब से करवाना चाह रहा हूँ। डन सर, ये भी अपना इतना पार्ट हो गया। There are two types of wages और मटेरियल, और यहां से उठ के जाने वाला है। अब मेरी बात सुनो नेक्स्ट सर, यहां तक अपन डन है, यहां तक एकदम अपन डन है। अपन कहां पहुंच चुके हैं, डब्ल्यू आई पी के अंदर पहुंच चुके हैं, डब्ल्यू आई पी तक आ चुके हैं जी सर। अब मेरी बात सुनना, अब मेरी बात सुनना सर, क्या क्या हुआ है, क्या क्या हुआ है, क्या क्या हुआ है अभी तक की अगर मैं आपको स्टोरी बताऊं। एक मेरा आरएम था, एक मेरा वेजेस था। ध्यान से देखना, आरएम में मैंने कोई सामान खरीदा, आरएम टू नहीं, इसको मैं इससे एंट्री डालता हूं, सामान खरीदा, मैंने डाला R M to general ledger control account, ठीक है सर। इसको थोड़ा जूम करेंगे क्या? आ जाओ सर। मैंने कोई सामान खरीदा और बोला to general ledger control account, सामान खरीद के लेके आया, भले ही आपने उसके लिए पैसे दिए हो या पैसा नहीं दिया हो, दिया हो या नहीं दिया हो, पेड अनपेड दोनों अपन यहाँ पे लिख देंगे। लिख दिया, लिख दिया। और सर आपने क्या किया, अपना रॉ मटेरियल ट्रांसफर कर दिया डब्ल्यू आई पी कंट्रोल अकाउंट को। कोई दिक्कत पड़ी? दो ही एंट्री मैंने सिखाई इसकी। फिर हम वेजेस पे आए। चलो वेजेस में क्या बना सर, वेजेस में क्या बना? वेजेस में भी आप to general ledger control account से लेके आए। क्या क्या लेके आए सर? पेड वाला पार्ट भी, अनपेड वाला पार्ट भी। और क्या किया आपने? By W I P control account अपन लेके चले गए। बोलो किसी को कोई दिक्कत लगी? वेजेस अपन यहां लाए और डब्ल्यू आई पी कंट्रोल में अपन ने ट्रांसफर कर दिया। और, और, और sir by factory overhead control account भी अपन ने डाला था, अगर कोई मेरा इनडायरेक्ट है वहां भी उठ के जा रहा था। गया क्या? जी सर। इसके बाद, इसके बाद मेरी बात सुनो, इसके बाद हमने ओपन किया डब्ल्यू आई पी कंट्रोल अकाउंट। मैंने आपको इसमें क्या बोला? मैंने बोला सर पहले तो यहां से सामान चल के आया, कहां से? To W I P control account to R M control account, raw material से आया to wages control account, wages से उठ के आया। बोलो आया या नहीं आया? जी सर आया, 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 आया। अब मेरी बात सुनना सर, अभी तक हमने ये तीन अकाउंट्स मैंने आपको खुलवाए थे और बताए थे, बताओ यहां तक किसी आदमी को किसी पॉइंट तक कोई दिक्कत लगी? नहीं सर, अपने को यहां तक कोई दिक्कत, कोई पॉइंट में कोई कंफ्यूजन नहीं लगी। तो सर नेक्स्ट क्या करवाने वाले हो? अब सर बोलो चौथा अकाउंट कौन सा खुलता था? सर खुलता था अपना फैक्ट्री ओवरहेड्स का। फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर क्या जाके हुआ सर? फैक्ट्री ओवरहेड्स में सबसे पहले तो, फैक्ट्री ओवरहेड्स में तो सबसे पहले क्या क्या चीजें बनी सर? टू हमारे पास उठ के आया आर एम कंट्रोल अकाउंट से, टू वेजेस कंट्रोल अकाउंट से, और या आपने अगर कोई डायरेक्ट खर्चा किया है तो जनरल लेजर एडजस्टमेंट से अगर कोई डायरेक्ट खर्चा कर रखा है तो बोलो फैक्ट्री ओवरहेड का अगर डायरेक्ट आपको दे देना कि फैक्ट्री ओवरहेड एक्सपेंसेस इनकर्ड, तो जनरल लेजर एडजस्टमेंट में बताओ कोई दिक्कत नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर। तो एक नई एंट्री तो हम अपने को देखने को मिल गई। कौन सी सर?
When factory overheads are incurred, जब फैक्ट्री ओवरहेड्स इनकर किए गए तब अपने पास क्या बना? सर टेंशन लेने वाला काम नहीं। तब अपने पास क्या बना? मैंने एंट्री एक ही डाली, वैसे तो मेरे को क्या डालनी चाहिए थी, factory overheads debit to bank, मेरे हाथ से खर्चा गया, डालना चाहिए था, हाँ। पर यहाँ पे हम क्या एंट्री पुट करेंगे, अक्खी इंडिया को मालूम है ना sir, factory overhead control account to general ledger adjustment account, common जो अपना अकाउंट है वहाँ पे डाल देंगे। बोलो सर। हाँ जी सर, इजी वाला पार्ट था एकदम, मोहिनी का डांस एकदम इजी नहीं है, इजी। बोलो जी सर, क्लियर, एकदम मस्त मक्खन समझ में आ गया यहाँ तक अपने को, क्लियर क्लियर क्लियर। अब सर मेरी बात सुनना, मेरी बात सुनना, मेरी बात सुनना, फैक्ट्री ओवरहेड्स आप खर्च कितना भी कर दो, कितना भी खर्च कर दो, क्या हम फैक्ट्री ओवरहेड्स चार्ज करते हैं? क्या हम फैक्ट्री ओवरहेड्स चार्ज करते हैं रिकवरी रेट के बेसिस पे? सब पढ़ाया है ना मैंने आपको, बजट्स में निकालते हैं सर, अपन निकालते हैं ओवरहेड्स में कितना रिकवरी रेट है, फिर मल्टीप्लाई करते हैं एक्चुअल प्रोडक्शन से, भले ही तुम्हारा खर्चा कितना भी हो गया हो, फिर तुम एक्चुअल प्रोडक्शन से मल्टीप्लाई करके उसको लेके जाते हो। जी सर, फैक्ट्री ओवरहेड्स चार्ज्ड, जितना चार्ज हुआ है, क्या करते हैं अपन, क्या करते हैं उसको यहाँ से लेके जाते हो by W I P control account. Factory overheads भी यहाँ से उठ के डब्ल्यू आई पी वाले भैया के पास चला जाता है, ताकि डब्ल्यू आई पी में सारा मिश्रण हो जाए और सामान बनने को तैयार हो जाए। To factory overheads control account. Sir ये एक्चुअल वाला खर्चा नहीं, एब्जॉर्ब्ड वाला खर्चा, अपना एब्जॉर्ब्ड वाला खर्चा, नॉर्मल वाला खर्चा नहीं डालना, एब्जॉर्ब्ड वाला खर्चा अपने को डालना है। बोलो सर जी, इतना दिक्कत है किसी को? नहीं सर, आप इतना मस्त पढ़ाओगे तो दिक्कत कहाँ से आएगी। तो लिख लो सर। नेक्स्ट पार्ट है सर, इस चैप्टर में रिकवरी रेट वगैरह नहीं निकालनी, वो सब क्वेश्चन में देगा, अपन बस रिकवर्ड वाला पार्ट को। When factory overheads are recovered, अपन जब उनको रिकवर करके चलते हैं तो क्या बनता है?
सर अपन ने क्या किया यहाँ पे, सिंपल सिंपल एक एंट्री मारी। क्या एंट्री मारी सर, एंट्री बता दो ना अपने को नॉन इंटीग्रेटेड वाले केस में। अपन ने बोला W I P control account debit, W I P control account debit, और क्या किया, factory overhead control account. Factory overhead के अकाउंट से उठा के अपन उसको ले गए फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट के अंदर। बोलो सर कोई दिक्कत आई? W I P control account debit में ले गए और फैक्ट्री ओवरहेड से निकाल दिया। बताओ सर कोई पंगा पड़ा? नहीं सर अपने को कोई पंगा नहीं पड़ा। क्लियर यहाँ तक? Done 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 sir, done done done, मस्त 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 मस्त। बोलो यहाँ तक अभी अपन अपना इतना चल रहा है? जी सर एकदम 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 चल रहा है। अब बताओ क्या हुआ होगा सर, जब डब्ल्यू आई पी में तुमने आर एम डाला, वेजेस डाला, फैक्ट्री डाला, सारे खर्चे डाल दिए, अब तुम्हें नहीं लगता सर सामान बन गया होगा? बोलो बोलो बोलो, तुम्हें नहीं लगता सामान बन गया होगा? जी सर जी सर जी सर, मेरे को लग तो रहा है सामान बन गया होगा, मेरे को लग तो रहा है सामान बन गया होगा, मेरे को लग तो रहा है सामान बन के तैयार हो गया होगा। सर और भी कोई खर्चा जुड़ सकता है क्या? नहीं सर मेरे को लग रहा है आ, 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 नहीं सर यहां तक अपना सारा खर्चा लग के तैयार हो गया होगा। बोलो हाँ या ना? जी सर यहां तक अपना खर्चा लग के तैयार हो गया होगा। जी सर, तो अब मैं इसको उठाता हूं और यहां से ले जाता हूं बाय कहां पे अमित भाई, फिनिश्ड गुड्स कंट्रोल अकाउंट के अंदर। बोलो डब्ल्यू आई पी से उठाता हूं और फिनिश्ड गुड्स कंट्रोल अकाउंट के अंदर इसको लेके जाता हूं। आप लोग यहां तक तैयार हो? एक सेकंड रुको बाबा, कौन है हमारी बीच क्लास के अंदर? डन सर, ये हमने क्या किया, हम यहां से अपना सारा डब्ल्यू आई पी उठा के ले गए फिनिश्ड गुड्स के अंदर। When the goods get completed, it is transferred to finished goods का अकाउंट में। फिनिश्ड गुड्स के अकाउंट में अपन इसको डाल देते हैं। एंट्री बता दो भैया सब लोग मिलके। सर एंट्री तो एक ही है ना, finished goods control account debit to W I P control account. Finished goods के अकाउंट में गया, डब्ल्यू आई पी से निकल गया। तो यहां पे भैया आ रहा है एक और नाम का स्वागत कर लीजिए भाई और बहनों, तालियों की गड़गड़ाहट में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। आ रहे हैं आपके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर फिनिश्ड गुड्स कंट्रोल अकाउंट।
चलो सर कौन सा बनेगा? सर सबसे पहले इसमें आया to W I P control account से उठ के। जी सर बोलो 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 सर, बोलो सर, बोलो सर, बोलो सर, जी सर, जी सर, जी सर, जी सर, जी सर, बोलो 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 जी, बोलो जी, बोलो। एकदम सर यहां तक अपने को कोई दिक्कत नहीं पड़ी, मैंने सारे खर्चे लगाए और फिनिश गुड्स बना दिया। सबसे पहले देख रहे हो आरएम लगाया, वेजेस लगाया, उसको कहां डाला? डब्ल्यूआईपी के अंदर। डब्ल्यूआईपी के अंदर फैक्ट्री ओवरहेड उठा के डाला, एब्जॉर्ब्ड वाला हिस्सा, और सबको भेज दिया फिनिश गुड्स कंट्रोल अकाउंट के अंदर। अब सर सुनो ना, फिनिश गुड्स में क्या लगा होगा? एडमिन का खर्चा, फिनिश गुड्स में ऑफिस का खर्चा लगा होगा, ठीक है। When we incur admin overheads in the office, sir office में ही लगता है, ठीक है, ओके। एंट्री बता दो सर, आखिर इंडिया को मालूम है। वैसे तो बैंक का नाम आना चाहिए था, पर बैंक का नाम नहीं आएगा, क्या आएगा? Admin overheads control account debit to general ledger adjustment account. हाँ जी डन। टॉपिक था कि when we incur the admin overhead in the office, तो अपन ने ये काम कर लिया। सर अब बताओ ना, एडमिन ओवरहेड कहीं उठ के जाएगा क्या? एडमिन ओवरहेड का भी तो अकाउंट खुल गया, लो इसको भी डाल दो सर, एक और नए अकाउंट का स्वागत है। किस नाम से? जनरल लेजर एडजस्टमेंट के नाम से। खर्चा आ गया भैया। सर एक काम और करते हैं, जाते जाते एक काम और सुधार के चले जाते हैं। अरे क्या करके चले जाते हैं sir? When we try to absorb, when we try to absorb the admin overhead, sir absorption rate wait इधर उधर सब कुछ वापस से गिवन होगा अपने को क्वेश्चन में, अपने को बस एब्जॉर्ब करना होगा। तो भैया जल्दी बताना, फैक्ट्री ओवरहेड एब्जॉर्ब हो गया डब्ल्यूआईपी में, फैक्ट्री ओवरहेड एब्जॉर्ब हो गया डब्ल्यूआईपी में, सर एडमिन ओवरहेड किस में एब्जॉर्ब होगा? फिनिश्ड गुड्स के अंदर। Finished goods control account baby, control account debit to अपने पास कहां एब्जॉर्ब हो जाएगा? एडमिन ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट। मतलब सर सुनो ना, ये यहां से उठा और चला, लो चली मैं by finish goods control account करने। और यहां पे क्या होगा सर, एक और बंदा जुड़ जाएगा मेरे पास, to admin overhead control account. बोलो कोई दिक्कत पड़ी? नहीं सर। एक बार ये एंट्री लिख लो पहले, फिर उसके बाद ऊपर वाला पार्ट मैं दिखा देता हूँ। जी सर, जी सर, जी सर। अच्छा ये बात लिखना मत भूलना, क्या मत लिखना भूलना, फिर मेरे को बोला अमित भाई बताया नहीं, एब्जॉर्ब्ड वाला पार्ट पूरा नहीं, एब्जॉर्ब्ड वाला पार्ट, ये भी अपना एब्जॉर्ब्ड वाला पार्ट है। अभी न लिखूं तो सोचे मुझे, फिर शीन लिखूं तेरी नींद उड़े। चलो अमित भाई क्या गाना गाते हो, मजा आ जाता है। अरे हमें पढ़ा, मेरे को सबसे ज्यादा मजा ना पढ़ाने में आता है, मैं सबसे ज्यादा खुश रहता हूँ पढ़ाते वक्त। फिर कहाँ लिखूं तुझे कुछ कुछ हो। चलो बोलो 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 बोलो, हाँ जी सर, बोल दिया बोल दिया बोल दिया बोल दिया। आप भैया इतने अकाउंट्स खोल दिया अपन ने। मैं एक बार तुम्हें एक बार वापस से सब दिखाता हूं। ये देखो आरएम का अकाउंट खोला, आरएम में क्या किया जल्दी जल्दी देखना सर। मैं आरएम पहले लेके आया और फिर डायरेक्ट आरएम को डब्ल्यूपी में डाला, ये डायरेक्ट वाला हिस्सा, इनडायरेक्ट को फैक्ट्री ओवरहेड में डाल दिया। फिर सर जनरल वेजेस, वेजेस की पेमेंट करके आया या जो अनपेड वाला पार्ट भी था, टोटल वेजेस टोटल डालना, चाहे पैसा दिया हो या नहीं दिया हो। सर फिर क्या किया मैंने, डायरेक्ट वाला पार्ट डब्ल्यूआईपी में डाला, इनडायरेक्ट वाला पार्ट उठा के फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर डाल के उसको खत्म किया, खत्म कर दिया सर। नेक्स्ट बताओ मेरे को क्या किया सर। फिर मैंने क्या किया, डब्ल्यूआईपी में जो रॉ मटेरियल वेजेस था उनको तो ले आया यहाँ पे। फैक्ट्री ओवरहेड्स, फैक्ट्री ओवरहेड्स में जो अब्सॉर्ब्ड वाला हिस्सा था सर, फैक्ट्री ओवरहेड्स में आरएम डब्ल्यू वेजेस तो आया ही, जो एक्स्ट्रा तुम खर्चा करके लेके आए थे उसको भी डाला, और एब्जॉर्ब्ड वाला हिस्सा सर एब्जॉर्प्शन रेट वेट ये वो सब क्वेश्चन में दिया होगा, क्वेश्चन कराऊंगा समझ जाओगे। अभी एंट्री समझ लो, उसको उठा के ले आया कहां पे, डब्ल्यूआईपी में, और डब्ल्यूआईपी से बन बना के सारे सामान को कहां ले गए अमित भाई, सारे सामान को बन बना के ले गए फिनिश्ड गुड्स के अंदर। बोलो सारे सामान को आप क्रोनोलॉजी समझिए ना, फिनिश्ड गुड्स को उठा के सबको उठा के ले गए फिनिश्ड गुड्स के अंदर।
अब, अब, अब सर फिनिश्ड गुड्स में डब्ल्यू आई पी से तो सामान उठ के आया ही था, आया था। सर एक एडमिन ओवरहेड नाम का बंदा, ऑफिस का बंदा कुछ था, ऑफिस का खर्चा होने वाला था, ऑफिस का खर्चा किया, जनरल लेजर का नाम फंसा दिया मैंने, भैया अपनी गलती ना, जनरल लेजर ने कर रखा, जनरल लेजर का नाम फंसाया और सारा खर्चा एब्जॉर्ब्ड वाला, सुनना, फैक्ट्री ओवरहेड एब्जॉर्ब कहां हुआ अमित भाई? फैक्ट्री ओवरहेड डब्ल्यूआईपी में एब्जॉर्ब हुआ। एडमिन कहां एब्जॉर्ब होगा अमित भाई? एडमिन ओवरहेड एब्जॉर्ब हो जाएगा अपना फिनिश गुड्स में, एब्जॉर्ब करके इसको यहां तक ले गया। बताओ किसी भी सज्जन को कोई भी दुख तकलीफ कष्ट संकट पीड़ा है तो? नहीं सर, अपने को तो कोई दिक्कत नहीं है यहां तक, बोलो लिखो बोलो बोलो, नहीं सर डन। अब, अब, अब आपको नहीं लगता फिनिश्ड गुड्स में सारा काम हो गया है? जी सर, फिनिश्ड गुड्स में सारा काम हो गया, अपन एब्जॉर्ब करके भी ले आए। तो सर अब फिनिश्ड गुड्स से सामान बन के कहां चला जाएगा? फिनिश्ड गुड्स से सामान बन के कहां चला जाएगा? सर फिनिश्ड गुड्स के बाद याद करो मैंने क्या लिखा था, sir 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 by cost of sales account, उठ के सारा खर्चा कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में चला जाएगा। अब हम बिकने को तैयार हैं, है तैयार हम, अब हम बिकने को तैयार हैं कि कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में आओ भैया, सामान बेचने की कोशिश करो, तुम्हारा मन है तो। बोलो जी सर, लिख लो यहां तक, फिर मेरे को बताना। ओके सर, इतना अपन ने लिख लिया। बोलो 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 जी सर, अपन ने लिख लिया, यहां तक अपने को कोई दिक्कत नहीं आई। कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट तक अपना पार्ट आ गया है। सर एक बात बताना, भले ये कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में जा रहा है, लेकिन अभी तक इसमें सिर्फ कॉस्ट ही इन्वॉल्व है, मैंने कोई सेलिंग वेलिंग का खर्चा अभी तक ऐड नहीं किया है। याद करो सर, सेलिंग का खर्चा तो लास्ट में ऐड कर रहा हूं, अभी तक ये सिर्फ कॉस्ट ही कॉस्ट जुड़ रखी है और कुछ नहीं जोड़ा मैंने, बेचा वेचा नहीं अभी तक, इसको बेचने की कोशिश करूंगा। कहां? सेल्स अकाउंट के अंदर। सर लिखो ना, यहां पे लिख लें, now the entire completed finished goods, अरे अरे दिख नहीं रहा, इज ट्रांसफर्ड, हम ट्रांसफर करते हैं टू, किसको ट्रांसफर किया जाता है? Now the entire completed finished goods is transferred to, कहां पे ट्रांसफर करते हैं sir? It is transferred to Cost of sales account for selling, बेचने के लिए। अब हम बेचने को तैयार हैं और बेचने के लिए सेटिंग अपनी स्टार्ट कर देते हैं। तो sir cost of sales account debit to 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 finished goods control account. अपन ने बेचने का प्रयास किया और फटाफट से इसको बेचने की कोशिश में लग पड़े। चलो जी चलो बेच के दिखाएं। डन सर। तो सर एक कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट भी खुल ही जाएगा हाथों हाथ। जब इतना मालिक, जब इतना खर्चा हो ही गया है तो कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट भी खोल ही देते हैं। जगह बच रही है क्या सर? ऊपर तो नहीं बच रही, यहाँ खोल दो। कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में अभी मेरे पास उठ के सामान आ गया है, क्या नाम से sir? To finished goods control account वाले भैया ने सामान उठा के भेज दिया है मेरे पास। बोलो सर, सर बोलो ना। जी सर, लिखो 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 लिखो। जी सर, भेज दिया, भेज दिया। कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट डाल दिया, डाल दिया। सर अब क्या होने वाला है, अब सुनो मेरी बात। Now we try to sell the product. क्या आप प्रोडक्ट को बेचने की कोशिश करते हो? Yes sir. And incur selling and distribution का खर्चा। क्या आप सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा इनकर करते हो कि नहीं? जी सर, अपन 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 ये सारा खर्चा इनकर कर देते हैं, अपन ये सारा खर्चा इनकर कर देते हैं। अ, अ, कहाँ क्या फंस गया? तो सर खर्चा इनकर करने का बताओ ना जल्दी से प्रोसेस। खोला जाएगा हमारे पास प्यारा राज दुलारा सा selling overheads control account, selling and distribution overhead control account debit, selling and distribution खोला। अरे रे पेंसिल हमारी, चल ले भैया राज दुलारी। चलो एक मिनट दो मिनट ये चार्ज हो जाए तब तक मैं आपको बोलता हूँ। लिखो लिखो लिखो, selling and distribution overhead control account debit to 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 sir कहाँ? जनरल लेजर एडजस्टमेंट अकाउंट। सारा खर्चा कहाँ से हो रहा है? जनरल लेजर से हो रहा है ना, जनरल लेजर एडजस्टमेंट अकाउंट डालो यहाँ तक। Selling and distribution overhead control account debit to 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 sir debit to general ledger adjustment account. बोलो किसी भी सज्जन को, भाइयों बहनों को यहां तक कोई दिक्कत पड़ी? नहीं सर, अपने को कोई दिक्कत नहीं पड़ी। तो लो ना भैया इसको लिखो, जब दिक्कत ही नहीं है तो लिख लो।
Done sir. General ledger adjustment accounting, basic अपना खर्चा है, मतलब बैंक क्या तुमने खर्चा कर दिया, पैसा दिया या नहीं दिया, जनरल लेजर का नाम डाल दो, फंसा दो उसको, बोलो भैया तुमने ही किया है, ठीक है फंसा देंगे। ओके सर, सर तो अपन क्या करने वाले हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का नाम फंसा दिया सर, कर तो दिया, अब क्या करेंगे भाई, खर्चा कर दिया ना। नाउ द एब्जॉर्ब्ड पार्ट, जितना पार्ट एब्जॉर्ब हो रहा है, the absorbed part of selling and distribution overhead कहां जाता है, इज ट्रांसफर्ड टू। सर जल्दी बताओ, फैक्ट्री ओवरहेड्स डब्ल्यूआईपी में चला गया, उसके बाद एडमिन ओवरहेड्स, अरे रे अरे ये क्या हुआ, लगता है इस लैपटॉप की अब सांसें रुक गई हैं, ये फुल गया, अब बोलता है सर अब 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 अब, अब काम ना हो रहा हमसे, थक गए हम, वी आर टायर्ड। ठीक है यार, क्लास ऑफ करेंगे अभी, जल्दी होने वाली है। आर ट्रांसफर्ड टू, सर कहाँ ट्रांसफर कर देते उठा के, सर अपन इसको उठा के ट्रांसफर कर देते हैं टू, जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो sir, cost of sales account के अंदर, क्योंकि वहां पे ही आप बेचने की कोशिश कर रहे हो ना, सारी कॉस्ट को इकट्ठा करके लेके आ रहे हो, बेचेंगे तो हम सेल वाले में। आओ एंट्री पड़ेगी, क्या पड़ेगी sir, cost of sales account में डाल दो और निकाल के ले जाओ इसको selling and distribution overhead control accounts में से। बोलो कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में डालो और निकाल के ले जाओ selling and distribution overhead control accounts में से। हाँ या ना? जी सर, यहां से अपन लाए और इसको उठा फटा के ले गए कि भैया हो गया अपना काम हो गया, अब तो ज्यादा टेंशन वेंशन लोड वोड मत ले। तो सर ये देखो यहाँ पे फिनिश गुड्स कंट्रोल अकाउंट के साथ एक और अपना बंदा जुड़ गया जिसका नाम है to selling and distribution overhead control account. कौन सा वाला पार्ट भाई, वापस से ये अपना एब्जॉर्ब्ड वाला पार्ट आया है और यहाँ पे जो आपने ट्रांसफर किया, अच्छा ये अकाउंट तो खोला ही नहीं, खोल लो। अरे भैया चल ले, ये लकीरें क्या पड़ गई, ओह कोई भरोसा नहीं इनका, चलते चलते कुछ भी, चलते चलते यूं ही रुक जाते हैं ये। To general ledger adjustment account खर्चा करके लेके आए, जो पेड या अनपेड दोनों पार्ट, और बाय इसको उठा के ले गए कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट।
बोलो, किसी को कोई दिक्कत लगी यहां तक? नहीं सर, अपने को कोई भी दिक्कत नहीं लगी। बोलो रे बोलो रे बोलो, बोलो रे बोलो रे बोलो। नहीं सर, यहां तक अपने को कोई दिक्कत नहीं लगी, अपन ने एक एक करके बढ़ते गए और कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में आ गए। अब बताओ कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट में अपन क्या करेंगे? Now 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 we transfer all the total costs. अभी तक तो कॉस्ट की बात चल रही है, total costs in the sales account. अब सर बेचने के लिए पहुंच जाओ सेल अकाउंट के अंदर और सारी कॉस्ट को ट्रांसफर कर दो। कहां पे? सारी कॉस्ट को उठा के ट्रांसफर कर दो, सारी कॉस्ट को उठा के ट्रांसफर कर दो कहां पे? सेल्स अकाउंट के अंदर। Sales account debit to cost of sales account. सारे खर्चे उठे और चले गए कॉस्ट ऑफ सेल्स अकाउंट से उठ के सेल्स अकाउंट के अंदर। आओ ना सर एक और बना ले। To cost of sales account उठ के मेरे पास आ गया। लो भैया लिखो जी सर, ये उठ के आपके पास पहुंच गया। हाँ जी सर, लिखा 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 अपन ने मस्त तरीके से लिखा। अब बताओ कोई दिक्कत पड़ी? नहीं सर। और इसको अपन ने क्लोज कर दिया कि भाई तेरा सब कुछ by cost of sales account में चला गया। सॉरी कॉस्ट ऑफ सेल्स नहीं, सेल्स अकाउंट्स के नाम से चला गया। बोलो इसका सारा खर्चा, अभी तक हम खर्चा ही कर रहे हैं, बेचा नहीं तुमने, बेचोगे अब, तुमने सब कुछ कर दिया, बेचा नहीं अभी तक, अब बेचोगे। बाय सेल्स अकाउंट में डाल दिया, सेल्स अकाउंट में आओ बेचो। कैसे बेचेंगे सर? कुछ भी बेचते हो तो जनरल लेजर एडजस्टमेंट का नाम डालते हो ना, भले ही कैश पे बेचा उधार पे बेचा, कैश पे बेचा उधार पे बेचा, भले ही सर पेड बेचा या अनपेड बेचा, बेच दिया ना इसका नाम फंसा दो। बोलो बेच दिया ना इसका नाम फंसा दो, बेच दिया इसका नाम फंसा दो, सेल अमाउंट। लो भैया finally goods are sold. Entry क्या बनी अपने पास? जनरल लेजर एडजस्टमेंट डेबिट हुआ पहली बार, पैसा आया, वही समझो बैंक डेबिट हुआ, ऑलमोस्ट वैसा सा एंट्री है, to सेल्स अकाउंट। बेच बाच के तुमने फाइनली एंट्री खत्म कर दी। बेसिक एंट्रीज तुम्हारी यहीं तक खत्म हो जाती है। इससे बेसिक क्वेश्चन तुम्हारा कभी भी आंख बंद करके बन जाएगा। जो और बड़ा होगा वो अपन करवाएंगे। बताओ बेसिक एंट्रीज, और आज का लेक्चर तुम्हारा यहीं तक होगा क्योंकि मेरे को बेसिक पढ़ाना था। तुम एक बार एंट्री सीख जाओ, अरे अरे कहां फंसा, तुम एंट्री सीख जाओ तब तो मैं आगे पढ़ाऊं। बोलो यहां से उठ के क्या हुआ सर? यहां से उठ के अपना जनरल लेजर में चला गया और सामान बिक गया। वापस एक बार मेरे साथ एंट्रीज देख लो, समझ लो। सर क्या हुआ, मैं रॉ मटेरियल खरीद के लेके आया, भले ही पैसा दिया हो ना दिया हो, जनरल लेजर एडजस्टमेंट में। सर डायरेक्ट वाला रॉ मटेरियल गया डब्ल्यूआईपी के अंदर, इनडायरेक्ट वाला गया फैक्ट्री ओवरहेड्स में। फिर वेजेस की बात करते हैं। सर वेजेस में क्या हुआ? सर आप पैसा दिया या नहीं दिया, जनरल लेजर। क्या किया, डायरेक्ट वाला डब्ल्यूआईपी में, इनडायरेक्ट वाला फैक्ट्री ओवरहेड में। फिर डब्ल्यूआईपी कंट्रोल, सर इसमें रॉ मटेरियल भी उठ के आता है और अपने पास क्या उठ के आता है, वेजेस। सर फैक्ट्री ओवरहेड में ना तुम खर्चा तो जोड़ते चले गए, कोई रॉ मटेरियल आया, कोई वेजेस आया, कोई डायरेक्ट कैश खर्चा करके लेके आ गए तुम। उसके बाद सर जो चार्ज वाला पार्ट होता है वो चला जाता है डब्ल्यूआईपी के अंदर, गया डब्ल्यूआईपी में, और ये सारे खर्चे फिनिश्ड गुड्स के अंदर। परफेक्ट। अब फिनिश्ड गुड्स वाला भैया बोलता है सर सुनो ना, मेरे अंदर डब्ल्यूआईपी आएगा और अगर ऑफिस में कोई खर्चा हुआ है वो भी मेरे पास आ जाएगा, जनरल लेजर और एब्जॉर्ब वाला पार्ट इसके पास। ये अपना सारा खर्चा डालेगा कॉस्ट ऑफ सेल्स को कि भैया तुम सामान बेचो ना यार। अब कॉस्ट ऑफ सेल्स वाला बंदा आएगा, बोलेगा सर मेरे पास फिनिश्ड गुड्स का सब कुछ और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड। देखना सर फैक्ट्री ओवरहेड गया डब्ल्यूआईपी पे, एडमिन ओवरहेड गया फिनिश्ड गुड्स पे, सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड जाएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स पे। चला गया, चला गया। ये देखो मैंने कोई खर्चा किया और कॉस्ट ऑफ सेल्स पे डाल दिया। Done. Sir cost of sale बोलता है अब भाई मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रहा, तुम बेच दो सामान को, जाओ भाई बेच दो, जो करना है कर दो। सेल्स अकाउंट में डाला, सेल्स अकाउंट में जाके हमने लास्ट में बेच दिया और बात खत्म हो गई। बताओ किसी को यहां तक कोई दिक्कत नहीं सर? अपने को यहां तक कोई दिक्कत नहीं। सारी एंट्रीज लिखवाई, तुम्हें फ्लो समझाया और आज का पार्ट मैंने यहीं पे खत्म किया। किसी को कोई भी दिक्कत नहीं सर? बहुत प्यारे तरीके से मजा आया। पहला लेक्चर है, मैं इजी रखूंगा, ज्यादा लोड नहीं बढ़ाऊंगा। जब क्वेश्चंस करवाऊंगा तब लेक्चर बड़े कर दूंगा, जैसे अगला लेक्चर थोड़ा बड़ा होगा मेरे हिसाब से शायद। डन डन सर। बताओ किसी को कोई लोड नहीं सर? क्लियर हो? क्लियर हो, कोई प्रॉब्लम नहीं सर। ओके गाइस डन। तो ये सारी एंट्रीज लिखना, फ्लो समझने की ट्राई करना और कोई भी कैसी भी दिक्कत हो तो याद रखना आपका अमित भाई, ये सर्विस कॉस्ट कहां से, इसका नाम बदलना पड़ेगा, आपका अमित भाई आपके साथ हमेशा अवेलेबल है। ओके चलो बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखना। और हाँ एक बात तो और याद रखनी है, क्या याद रखनी है सर? आपको एक बात याद रखनी है, किधर गए भैया, कि आपको कभी भी कोई भी किसी भी तरह की डाउट्स होने वाली हो तो आपके अमित भाई, आपके अमित भाई, आपके अमित भाई हमेशा अवेलेबल रहने वाले हैं अपने टेलीग्राम, यूट्यूब, इंस्टा, व्हाट्सएप, जहां पे मैसेज करना हो। और क्योंकि ये वीडियोस मैं यूट्यूब पे भी डालने वाला हूं, तो जब भी ये वीडियोस यूट्यूब पे देखो तो लाइक जरूर मार देना और एक कमेंट कर देना प्यारा सा कि मजा आया कि नहीं आया। ओके, चलो बाय बाय, टेक केयर।